Hello everyone, welcome to the easy gate. तो हम एनालॉग की सीरीज स्टार्ट कर चुके थे। This is my tenth lecture, ये मेरा दसवां लेक्चर है। तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया है मैं एक बार रिवाइज करा देता हूँ। हमने हाफ वेव रेक्टिफायर पढ़ लिया, हमने फुल वेव रेक्टिफायर पढ़ लिया है, हमने half wave rectifier with capacitor filter पढ़ लिया है, हमने डायोड इक्विवेलेंट सर्किट पढ़ लिया था। हमने सबसे पहली क्लास में यही पढ़ा था डायोड इक्विवेलेंट सर्किट, कि किसी नॉर्मल डायोड को अगर आपको एक पीएन जंक्शन डायोड दिया हुआ है तो उसको किसी सर्किट में कैसे रिप्लेस करेंगे, उसका Electrical Equivalent क्या होगा, उसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या होगी। तो हमने ये सारी चीज़ें पढ़ ली थी। जिन्होंने पुरानी वीडियो नहीं देखे, पुराने लेक्चर नहीं देखे, तो सबसे पहले वो अपने पुराने लेक्चर देखें, फिर इस लेक्चर पे आएँ। तो आज हम एक बिल्कुल नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। एक नया डायोड है जिसको हम बोलते हैं zener diode. तो सबसे पहले तो हमें जानना पड़ेगा कि breakdown होता क्या है, डायोड में breakdown क्या होता है, analog circuit में इसका क्या यूज है, और zener diode को हम कैसे यूज करेंगे, उसका Electrical Equivalent क्या होगा, कैसे हम उसको रिप्लेस करेंगे, आज हम यही जानने वाले हैं। तो स्टार्ट करने से पहले मैं एक अपील करना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब की हुई है तो आप अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि इन लेक्चर का फ़ायदा सबको मिल सके। और अगर आप नए हैं तो please subscribe to my channel ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और अच्छा कंटेंट आपको दे सकूं। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। टॉपिक है breakdown मैकेनिज्म इन डायोड। तो देखो डायोड में breakdown होता कब है? जब डायोड रिवर्स बायस में होता है तब डायोड में <clears throat> तब डायोड में breakdown होता है। breakdown होने का मतलब है कि उसमें से एक हाई करंट फ्लो होगी, या फिर या तो डायोड डैमेज हो जाएगा या फिर वो एक कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स की तरह काम करेगा। वो कब करेगा? अगर उसकी पावर रेटिंग, यहाँ पर मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ power rating of the device. हमेशा जब भी आप डिवाइस खरीदने जाओगे तो हमेशा एक आपको रेटिंग मिलेगी जिसको हम बोलते हैं पावर रेटिंग। पावर रेटिंग का मतलब है कि उस डिवाइस में से मैक्सिमम पावर डिसिपेशन कितनी हो सकती है। zener diode में ये वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पावर रेटिंग, कि उस डिवाइस में मैक्सिमम पावर रेटिंग कितनी हो सकती है। अगर किसी डिवाइस की पावर रेटिंग कम है, इसका मतलब उसमें से कम पावर डिसिपेशन हो सकता है अगर पावर रेटिंग कम है। अगर पावर रेटिंग ज़्यादा है, इसका मतलब उसमें से ज़्यादा पावर डिसिपेशन हो सकता है। तो <clears throat> अगर कम पावर डिसिपेशन हो सकता है, इसका मतलब उसमें से कम करंट फ्लो हो सकती है। अगर ज़्यादा डिसिपेशन हो सकता है तो उसमें से ज़्यादा करंट फ्लो हो सकती है। तो बेसिकली zener diode और नॉर्मल डायोड में यही अंतर है। नॉर्मल डायोड की पावर रेटिंग बहुत कम होती है, तो जैसे उसमें से थोड़ी सी ज़्यादा करंट फ्लो होती है डायोड क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है। बट zener diode की पावर रेटिंग क्या होती है, हाई पावर रेटिंग होती है, ताकि उसमें से एक हाई करंट फ्लो हो सके और उस रीजन में zener diode एक कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स की तरह काम करता है।
जब उसमें से हाई करंट फ्लो होती है डेट मीन्स जो करंट होगी वो वोल्टेज से क्या हो जाएगी, इंडिपेंडेंट हो जाएगी। इसका मतलब एक कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स की तरह काम करेगा zener diode उस रीजन में, और उसी रीजन को हम कहते हैं breakdown region. अब breakdown होता कहाँ पे है? breakdown होता है जंक्शन पे। बेसिकली अगर आप जंक्शन की बात करो तो जंक्शन में एक लेयर होती है डिप्लीशन लेयर। ये चीज़ें आप अपने एडीसी सब्जेक्ट में पढ़ोगे। तो डिप्लीशन लेयर में होता क्या क्या है, सिर्फ और सिर्फ आपके इमोबाइल चार्ज आयंस होते हैं एंड कोवलेंट बॉन्ड होते हैं। अब कोवलेंट बॉन्ड में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बंधे हुए होते हैं। अगर मान लो वो कोवलेंट बॉन्ड टूट जाए तो हमें क्या मिलता है, जब भी एक कोवलेंट बॉन्ड टूटता है तो एक इलेक्ट्रॉन मिलता है, एक होल मिलता है, ठीक है। अब वो कोवलेंट बॉन्ड टूटने के दो रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन है, जैसे मैं जैसे मैंने ये डायग्राम बनाया हुआ है, इस डायग्राम में मैंने P और N साइड की डोपिंग कम की है। मतलब डोपिंग क्या है इसकी, इंटरमीडिएट है, ना तो लो है और ना हाई है, ठीक। इसकी डोपिंग हमने कम रख कम की है, डेट मीन्स P और N, इसको मैंने रिप्रेजेंट किया है सिर्फ P और सिर्फ N से, P रीजन और N रीजन। अब होगा क्या, जैसे मैंने इसको रिवर्स बायस में किया तो यहाँ के P साइड के माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स क्या है, P साइड के माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं इलेक्ट्रॉन, लाइक दिस, ये इलेक्ट्रॉन है, और N साइड के माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है होल, जिसको मैं एक बबल से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ये P साइड के माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स इस साइड जाएंगे और N साइड के माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स इस साइड जाएंगे। तो होगा क्या, अब डिप्लीशन लेयर में क्या है, डिप्लीशन लेयर में डिप्लीशन लेयर में आपके इमोबाइल चार्ज आयंस हैं और कोवलेंट बॉन्ड है। तो जब ये माइनॉरिटी चार्ज कैरियर जंक्शन को क्रॉस कर रहे होते हैं तब ये minority charge carriers covalent bond से टकरा जाते हैं, एटम से टकरा जाते हैं, तो क्या होगा, कोवलेंट बॉन्ड टूट जाएंगे। तो अगर कोवलेंट बॉन्ड तोड़ना है तो इसका मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन जा रहा है इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम से कम 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो होनी चाहिए, क्योंकि अगर किसी बॉन्ड को तोड़ना है, सिलिकॉन के बॉन्ड को तोड़ना है, तो सिलिकॉन के बॉन्ड की एनर्जी कितनी होती है, 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अगर मुझे किसी बॉन्ड को तोड़ना है तो इन माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स का जो एनर्जी है वो कितनी होनी चाहिए, 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट फॉर सिलिकॉन। इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, breakdown वोल्टेज बढ़ाना पड़ेगा। अब breakdown वोल्टेज हम बढ़ाएंगे तो क्या होगा, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की एनर्जी बढ़ेगी। जब माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की एनर्जी बढ़ेगी तो ये हाई स्पीड से किसी कोवलेंट बॉन्ड से टकराएंगे, और जैसे कोवलेंट बॉन्ड से टकराएंगे तो वहाँ से हमें क्या मिलेगा, वो कोवलेंट बॉन्ड टूट जाएगा, और कोवलेंट बॉन्ड टूटने पे हमें क्या मिलेगा, एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा और एक होल मिलेगा। जैसे यहाँ पे एक एटम है, ये एटम है, यहाँ से मान लो कोई इलेक्ट्रॉन आया, कोई इलेक्ट्रॉन आया तो इससे हमें क्या मिला, इससे हमें एक इलेक्ट्रॉन मिला और एक होल मिला, एक होल मिला, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन और होल जो फ्री हो चुके हैं, ये इलेक्ट्रॉन और होल फिर से एक कैरियर की तरह काम करेंगे, एडिशनल कैरियर की तरह काम करेंगे। ये कैरियर भी किसी दूसरे कोवलेंट बॉन्ड से टकराएँगे और जब किसी दूसरे कोवलेंट बॉन्ड से टकराएँगे तो फिर से एक इलेक्ट्रॉन एक होल मिलेगा। तो अगर आपकी ये प्रोसेस कंटिन्यूसली हो जाएगी तो क्या हो जाएगी, नंबर ऑफ कैरियर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएँगे। जब नंबर ऑफ कैरियर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएँगे तो अमाउंट ऑफ करंट क्या हो जाएगी, अमाउंट ऑफ करंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसका मतलब ये हो जाएगा, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं और breakdown होगा, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं avalanche breakdown. Avalanche breakdown, this process is known as avalanche breakdown. और दूसरा नाम क्या देते हैं, avalanche breakdown या फिर इम्पैक्ट आयोनाइजेशन। इम्पैक्ट आयोनाइजेशन। अब ये वर्ड सुनेंगे, ये इम्पैक्ट आयोनाइजेशन कहाँ से आया? आयोनाइजेशन का मतलब है कि आयन में कन्वर्ट कर देना। अगर किसी एटम से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो शायद वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, और अगर किसी एटम में एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा तो शायद वो निगेटिवली चार्ज हो जाएगा। तो क्या बन जाएंगे, आयन बन जाएंगे, पॉजिटिव आयन और निगेटिव आयन। और आयन बन किसकी वजह से रही है, इम्पैक्ट होने की वजह से, एक कॉलिजन होने की वजह से वहाँ पे क्या हो रहा है, आयोनाइजेशन हो रहा है। इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, इम्पैक्ट आयोनाइजेशन, या फिर इसी को हम बोलते हैं आयोनाइजेशन मल्टीप्लिकेशन या फिर इम्पैक्ट मल्टीप्लिकेशन। तो इस तरह की प्रोसेस में कंडीशन क्या क्या है, ध्यान से सुनेंगे। इस तरह की प्रोसेस में कंडीशन क्या है, डोपिंग तो कम होनी चाहिए। डोपिंग क्या होगी, डोपिंग लेस, डोपिंग लेस होगी। अगर डोपिंग लेस है तो मुझे breakdown वोल्टेज क्या करना पड़ेगा, breakdown वोल्टेज बढ़ाना पड़ेगा। इसका मतलब इस तरह की प्रोसेस में breakdown वोल्टेज ज़्यादा होगा, breakdown वोल्टेज ज़्यादा होगा। अब breakdown होगा किसकी वजह से, breakdown अकर्स, ये सारे पॉइंट याद रखने हैं, छोटे छोटे पॉइंट पूछता है ईएस और, और एसएससी जेई में। Breakdown occurs due to collision between, between minority charge carriers and and covalent bond, या फिर इमोबाइल चार्ज आयंस भी बोल सकते हैं। ठीक, तो इस तरह के breakdown को हम क्या बोलेंगे, avalanche breakdown, जहां पर डोपिंग क्या होगी, कम होगी, और breakdown वोल्टेज क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, अब एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस पर टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होगा, टेम्परेचर बढ़ाने पर breakdown वोल्टेज बढ़ेगा या टेम्परेचर बढ़ाने पर breakdown वोल्टेज कम होगा। तो देखेंगे इम्पैक्ट आयोनाइजेशन में, इसका मतलब avalanche breakdown में जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इसमें किस प्रोसेस की वजह से breakdown हो रहा है, because of collision. तो जब टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो जो डिप्लीशन लेयर के एटम हैं वो वाइब्रेट करने लगेंगे, और जैसे ही वाइब्रेट करेंगे तो द प्रोबेबिलिटी ऑफ कॉलिजन, फिर से मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ, द प्रोबेबिलिटी ऑफ कॉलिजन क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। इसका मतलब जो कॉलिजन हो रहा था उसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें कॉलिजन कराना है तो हमें breakdown वोल्टेज को बढ़ाना पड़ेगा। इसका मतलब इस तरह की प्रोसेस में टेम्परेचर बढ़ाने पर breakdown voltage, breakdown voltage increase करता है। कि अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो breakdown वोल्टेज क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो देखो मैं एक बार फिर से कंक्लूजन कर देता हूँ, कंक्लूड कर देता हूँ इसमें क्या है, क्या है कि इस तरह की प्रोसेस से डोपिंग कम होगी, breakdown वोल्टेज ज़्यादा होगा, और जो जो breakdown होगा वो होगा because of collision between minority charge carriers and covalent bond. And next point, temperature बढ़ाने पर breakdown वोल्टेज क्या होगा, बढ़ेगा। इसका मतलब ये कैसे हो जाएंगे, positive temperature coefficient, positive temperature coefficient. ये क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी जेई और एसएससी में, पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट। ठीक, तो ये तो हो गया avalanche प्रोसेस, avalanche मैकेनिज्म। अगली बात करें, एक और मैकेनिज्म होती है, मैंने फिर से सर्किट, मैंने फिर से सर्किट बनाया हुआ है, एक और प्रोसेस होती है। अब इस तरह की प्रोसेस में क्या होगा, अब मैं डोपिंग बढ़ा देता हूँ, अब मैं डोपिंग बढ़ा देता हूँ कि जैसे मैंने डोपिंग बढ़ाई तो होगा क्या, डिप्लीशन लेयर शायद नैरो हो जाएगी, डिप्लीशन लेयर कम हो जाएगी। अगर डिप्लीशन लेयर कम हो जाएगी तो अपने, अपनी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है minus D B upon D X, minus D B upon D, that mean gradient, जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है उसी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड।
अगर डिप्लीशन लेयर की विड्थ कम हो जाएगी तो शायद dx की वैल्यू कम हो जाएगी। अगर dx की वैल्यू कम होगी इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे डोपिंग बढ़ाई, पी साइड और एन साइड की डोपिंग बढ़ाई, तो electric field at the junction, junction पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और जब इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी तो देखो वहाँ पे एटम जो हैं वहाँ पे एक चार्ज महसूस करेंगे जिसकी वैल्यू होगी Q into E, F equal to Q into E। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी, देखो मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ if D X decrease electric field increase, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगी तो फोर्स की वैल्यू क्या होगी, बढ़ जाएगी। अगर फोर्स की वैल्यू बढ़ेगी तो अब यहाँ पे कॉलिजन नहीं होगा, अब यहाँ पे जो breakdown होगा, जो कोवेलेंट बॉन्ड टूटेंगे वो किसके वजह से टूट रहे हैं, वो टूट रहे हैं जंक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक फोर्स लग रहा है, उस फोर्स की वजह से कोवेलेंट बॉन्ड टूट रहे हैं। तो यहाँ पे प्रोसीजर थोड़ा अलग है बट एंड रिजल्ट सेम है कि कोवेलेंट बॉन्ड तो टूटने ही टूटने हैं और कोवेलेंट बॉन्ड टूटने से माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स ही जनरेट होने हैं। तो देखो जब अपन ने यहाँ पे डोपिंग बढ़ाई तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हो रहा है, ना कि बीआर की वजह से, तो हमें बीआर कम करना पड़ेगा। बीआर कम भी कर सकते हैं, कम वोल्टेज पर भी breakdown हो सकता है। तो यहाँ पे पॉइंट नोट करना, इस तरह की मैकेनिज्म कहलाती है जेनर मैकेनिज्म, यही मैकेनिज्म कहलाती है जेनर मैकेनिज्म। तो देखेंगे जेनर मैकेनिज्म में कौन कौन सी पॉइंट याद रखने हैं। सबसे पहले तो डोपिंग ज़्यादा होगी, डोपिंग मोर, डोपिंग ज़्यादा होगी। नेक्स्ट जो breakdown वोल्टेज होगा वो कम होगा, जो breakdown वोल्टेज होगा वो कम होगा, वो कम होगा। तो avalanche breakdown में breakdown वोल्टेज ज़्यादा था, जेनर मैकेनिज्म में breakdown वोल्टेज क्या होगा, कम होगा। तो ऐसा कुछ कुछ बुक्स में है और स्टैंडर्ड बोला जाता है कि अगर breakdown voltage greater than six volt है, ग्रेटर देन सिक्स वोल्ट के लिए जेनर मैकेनिज्म होगा, सॉरी एवलांचे मैकेनिज्म होगा, एवलांच मैकेनिज्म होगा, और B R less than six volt के लिए जेनर मैकेनिज्म होगा। कई बार ये क्वेश्चन पूछ लेता है, छोटा सा क्वेश्चन कि किस वोल्टेज के लिए एवलांच होगा, किस वोल्टेज के लिए जेनर मैकेनिज्म होगा। तो breakdown वोल्टेज अगर कम है तो वहाँ पे जेनर मैकेनिज्म होगा बट डोपिंग ज़्यादा होगी, और जहाँ पे breakdown वोल्टेज ज़्यादा है और डोपिंग कम है वहाँ पे क्या होगी, एवलांच मैकेनिज्म होगा। अगला क्वेश्चन वही कि टेम्परेचर पर क्या इफेक्ट होगा। अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो अब यहाँ पे कॉलिजन नहीं हो रहा है, ध्यान रखना, अब यहाँ पे कॉलिजन नहीं हो रहा है, ये तो इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से टूट रहे हैं। तो जब टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इस फोर्स की वैल्यू, डेट मीन जो उसके बॉन्ड की एनर्जी है, वो क्या हो जाएगी, वो बेसिकली बढ़ जाएगी। अगर जैसी बढ़ेगी तो वो बॉन्ड और जल्दी टूट जाएगा, और जल्दी टूट जाएगा, इसका मतलब हमें breakdown वोल्टेज और कम करना पड़ेगा। तो क्या होगा, जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इसमें breakdown वोल्टेज क्या होता है, इसमें breakdown वोल्टेज कम होता है। ये दोनों आपको डिफरेंस याद रखने हैं एवलांच मैकेनिज्म और जेनर मैकेनिज्म में, कि एवलांच मैकेनिज्म में टेम्परेचर बढ़ाने पर breakdown वोल्टेज बढ़ता है, जबकि जेनर मैकेनिज्म में टेम्परेचर बढ़ाने पर breakdown वोल्टेज कम होता है। तो ये कैसे होते हैं, ये होते हैं negative temperature coefficient, negative temperature coefficient. इतना आपको ध्यान रखना है। ये दो मैकेनिज्म हैं, मैं फिर से कंक्लूड कर देता हूँ। जो आपको पॉइंट याद रखने हैं वो हैं कि जब डोपिंग कम होगी breakdown वोल्टेज ज़्यादा होगा तो वहाँ पे कौन सा मैकेनिज्म होगा, एवलांच मैकेनिज्म होगा। और जब डोपिंग ज़्यादा होगी तो breakdown वोल्टेज कम होगा, वहाँ पे कौन सा मैकेनिज्म होगा, वहाँ पे जेनर मैकेनिज्म होगा। एवलांच मैकेनिज्म में breakdown वोल्टेज हो रहा था, breakdown हो रहा था, कोवलेंट बॉन्ड टूट रहे because of collision, and Zener mechanism में जो कोवलेंट बॉन्ड टूट रहे हैं because of internal electric field या फिर जंक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। तो अब मैं अगर एक करेक्टरिस्टिक्स बनाऊं तो होगा क्या, करेक्टरिस्टिक्स देखेंगे जरा कैसी बनेगी zener diode की करेक्टरिस्टिक्स। इसी करेक्टरिस्टिक्स से हमें पता चलेगा कि हमें zener diode को कैसे रिप्लेस करना है। देखेंगे ध्यान से कि जब डायोड रिवर्स बायस, जब diode forward bias, this is forward voltage, this is forward current, this is reverse current and this is reverse voltage. जब डायोड फॉरवर्ड वोल्टेज में है तो इस, ये तो एक नॉर्मल डायोड की तरह काम करेगा, इसमें कोई अंतर नहीं होगा, ये एक नॉर्मल डायोड की तरह काम करेगा लाइक दिस। अब अंतर कहाँ आना है, अंतर आना है इसके रिवर्स बायस में। तो जब रिवर्स बायस बढ़ाएंगे तो उसमें थोड़ा बहुत करंट की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। एक मिनिमम करंट होगी, एक मिनिमम करंट जिसको हम बोलते हैं नी करंट, आई नी, और इसी को हम बोलते हैं I Z minimum, minimum zener current, I Z minimum. जैसे ही इस करंट पे पहुंचेगा, इस वोल्टेज पे पहुंचेगा, इसको हम बोलते हैं breakdown वोल्टेज। करंट क्या होगी, इंक्रीज करेगी। तो क्या करंट इन्फिनाइट करंट फ्लो हो जाएगी? नहीं, इन्फिनाइट करंट फ्लो नहीं होगी। उसमें से एक मैक्सिमम करंट फ्लो होगी। वो कौन डिसाइड करेगा कि उस zener diode की पावर रेटिंग कितनी है। अगर मान लो पावर रेटिंग बहुत कम है, जैसे नॉर्मल डायोड की होती है, पावर रेटिंग बहुत कम है, तो वो तो इसी पॉइंट पे जैसी थोड़ी सी करंट ज़्यादा होती है वो जल जाता है।
समझ में आ रहा है कि जैसे ही थोड़ा सा भी बढ़ेगा तो जल जाता है। बट zener diode की पावर रेटिंग क्या होती है? पावर रेटिंग ज़्यादा। पावर रेटिंग कैसे बढ़ा सकते हैं हम? उसकी थोड़ा साइज बढ़ा दो, उसकी साइज बढ़ा दो, क्या हो जाएगा, उसकी पावर रेटिंग बढ़ जाएगी। जैसे अगर मैं एक एग्जांपल दूं कि अगर आपको एक गर्म पानी है, गर्म पानी को ठंडा करना है, आप एक छोटे गिलास में रखो और आप एक बड़ी प्लेट में पानी रखो, तो किसमें जल्दी ठंडा हो जाएगा? जिसका एरिया ज़्यादा होगा, जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा उसमें पानी जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो अगर मैं डायोड का साइज थोड़ा बढ़ा दूं तो क्या होगा, जो भी हीट जनरेट हो रही है वो सराउंड में डेसिपेट हो जाएगी। अगर उसका साइज ज़्यादा होगा तो सराउंड में डेसिपेट हो जाएगी, बट अगर मान लो उसका साइज कम हुआ तो वो हीट एक्यूमुलेट हो जाएगी और वो डिवाइस क्या हो जाएगी, बर्न कर जाएगी, डैमेज कर जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है कि zener diode की पावर रेटिंग क्या होती है, नॉर्मल डायोड से ज़्यादा होती है, इसलिए इसमें से कुछ एक्स्ट्रा करंट फ्लो हो सकती है और इसी रीजन को हम क्या कहते हैं, यही रीजन कहलाता है, this region is called breakdown region. This region is called breakdown region. अब मैं बोलूँ कितनी करंट फ्लो हो सकती है, तो एक मैक्सिमम करंट फ्लो हो सकती है, इससे ज़्यादा करंट फ्लो नहीं हो सकती इसमें से। वो कौन डिसाइड करेगा, उसकी पावर रेटिंग। अभी बताता हूँ मैं पावर रेटिंग कैसे लिखेंगे। इतना समझ में आ रहा होगा कि इसमें से मैक्सिमम करंट आई मैक्स है और मिनिमम करंट है आई जेड मिनिमम। जब आई, जब तक आई जेड मिनिमम फ्लो नहीं होगी वो breakdown में नहीं जाएगा। तो <clears throat> अब मैं अगर बात करूं breakdown रीजन में एक डायोड, zener diode कैसे काम करेगा, तो breakdown रीजन में अगर आप ऑब्जर्व करो, in the breakdown region current can be increase और डिक्रीज वर्टिकली। इसका मतलब the voltage across the diode remains constant. The voltage क्या होगा, वोल्टेज डायोड के अक्रॉस कांस्टेंट रहने वाला है। इसका मतलब इस breakdown रीजन में zener diode एक कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स की तरह काम करेगा। तो अगर मुझे zener diode को रिप्लेस करना होगा तो मैं कैसे रिप्लेस करूंगा, मैं zener diode को उसके breakdown वोल्टेज से रिप्लेस करूंगा, जिसकी वैल्यू कितनी होगी, बी जेड होगी। अब ध्यान से सुनेंगे, जो बी जेड की पोलैरिटी होगी वो कैसी होगी, ये तो रिवर्स वोल्टेज है। अगर रिवर्स वोल्टेज इसका मतलब पी के साइड आएगा माइनस और एन के साइड आएगा प्लस। तो देखो अब मैं Electrical Equivalent लिखने वाला हूं zener diode का, देखेंगे ध्यान से। Electrical equivalent of zener diode. तो zener diode को सबसे पहले तो हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं हम कुछ इस सिंबल से। ये हो जाएगा रिप्रेजेंटेशन, जिसमें एरो वाला साइन पी साइड है और दूसरी साइड क्या है, एन साइड है। जिसको मैंने जेड की तरह रिप्रेजेंट किया है, जेड, जेड की तरह, वो क्या है, एन साइड है। जेड का मतलब है जेनर, जेड का मतलब है जेनर। तो सबसे पहले तो अपन देखते हैं फॉरवर्ड बायस में कैसे रिप्लेस होगा। फॉरवर्ड का मतलब है यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस होगा, इतना तो श्योर है। इसका मतलब ये कैसा होगा, फॉरवर्ड बायस। अगर फॉरवर्ड बायस में है तो इसको मैं कैसे रिप्लेस करूँगा, जैसे एक नॉर्मल डायोड को रिप्लेस करते थे उसके कट इन वोल्टेज से, वैसे हम इसको रिप्लेस कर देंगे। वो आपका डिपेंड करेगा कि उसकी करेक्टरिस्टिक कैसी है, फॉरवर्ड बायस में करेक्टरिस्टिक कैसी है। अगर आपको ये जानना है तो आप मेरा पहला लेक्चर देखिए। सबसे पे स, <clears throat> मैंने वहाँ पे दूसरा लेक्चर पढ़ाया था, दूसरे लेक्चर में electrical equivalent of diode circuit पढ़ाया था, तो आपको वहाँ से पता लग जाएगा कि फॉरवर्ड बायस में डायोड को हम कैसे कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे मैं रिप्लेस कर रहा हूँ उसको एक कट इन वोल्टेज से, और कट इन वोल्टेज की आपको पोलैरिटी पता है, एन साइड माइनस होती है और पी साइड प्लस होती है। ये कट इन वोल्टेज है बी गामा, बी गामा। अब आते हैं रिवर्स बायस में। तो रिवर्स बायस में अब मुझे कैसे रिप्लेस करना है, तो रिवर्स बायस में दो कंडीशन हो सकती है। यहाँ पे रिवर्स बायस में दो रीजन है। ये वाला रीजन जो है ये तो है breakdown region, ये इतना रीजन तो है breakdown region. इसके पहले वाला रीजन क्या कहलाएगा, जो ये वाला रीजन है ये रीजन क्या होगा, ये रीजन कहलाएगा बिलो breakdown region. तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये कौन सा रीजन है, ये रीजन है, this region is called below breakdown region. ठीक, अब डायोड को हम कैसे कैसे रिप्लेस कर सकते हैं तो वो आपको जानना है। रिवर्स बायस में दो रीजन हो गए, तो दोनों रीजन की बात करेंगे। और <clears throat> तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं zener diode in reverse bias. Reverse bias का मतलब है कि देखो zener diode अगर मैं ऐसे बनाऊं तो यहाँ प्लस होगा, यहाँ माइनस होगा। ठीक है, अब इसको मैं दो तरीके से बना सकता हूँ। कैसे? सबसे पहले तो below breakdown region, below breakdown region. अगर बिलो breakdown region है तो सिंपल उसको ओपन सर्किट की तरह रिप्लेस कर दो, ओपन सर्किट कर दो। अब आते हैं under breakdown region.
under breakdown region. अगर अंडर breakdown रीजन है तो उसको मैं क्या करूँगा, उसको मैं रिप्लेस करूँगा उसके breakdown वोल्टेज बी जेड, जिसकी पोलैरिटी होगी एन के साइड प्लस और पी के साइड माइनस। और अगर उसका रेजिस्टेंस दिया हुआ है तो उसकी रेजिस्टेंस है जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं आर जेड से, आर जेड से। तो अगर मैं फॉर आइडियल डायोड की बात करूं, for ideal diode R Z की वैल्यू कितनी होगी, जीरो, और जो आई जेड मिनिमम होगा वो क्या होगा, जीरो। तो आई जेड मिनिमम है क्या, मैं यहाँ पे डेफिनेशन लिख देता हूँ आई जेड मिनिमम की। आई जेड मिनिमम है क्या, it is the minimum current, it is the minimum current required for zener diode to operate in breakdown region, in breakdown region. तो आई जेड मिनिमम और आर जेड की वैल्यू क्या होगी फॉर आइडियल डायोड। अगर उसने बोल दिया डायोड आइडियल है तो breakdown वोल्टेज तो होगा बट आर जेड की वैल्यू जीरो होगी और आई जेड मिनिमम की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। अब मैक्सिमम करंट कि, कितनी होगी, मैक्सिमम करंट कितनी फ्लो होगी, तो वो डिपेंड करेगा पावर रेटिंग पे। तो पावर रेटिंग जो होती है, पावर रेटिंग होती है B Z into I Z max, B Z into I Z max. तो अगर मैं बोलूँ आई जेड मैक्स कितनी फ्लो हो सकती है, तो आई जेड मैक्स फ्लो होगी P rating power rating divide by B Z. P rating है क्या, पावर रेटिंग है क्या, मैं यहाँ पे डेफिनेशन लिख देता हूँ। पी रेटिंग क्या होती है, P rating it is the maximum power dissipation allowed in the device. किसी डिवाइस में से कितनी मैक्सिमम पावर डिसिपेशन हो सकती है, यही क्या कहलाता है, पावर रेटिंग। तो आई जेड मैक्स हम कैसे डिफाइन करेंगे, उसकी पावर रेटिंग से डिफाइन करेंगे कि उसकी पावर रेटिंग कितनी है, क्योंकि पावर इक्वल टू होता है वोल्टेज इंटू करंट। वोल्टेज तो कांस्टेंट है, हमने बोल दिया है कि वोल्टेज कांस्टेंट है, सब करंट बढ़ बढ़ सकती है और कम हो सकती है।
वोल्टेज तो कांस्टेंट है, तो पावर मैक्सिमम कब होगी? जब करंट मैक्सिमम होगा। और पावर मिनिमम कब होगी? जब करंट मिनिमम होगा। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको जानना होता है। दो वर्ड यूज होते हैं, एक है मिनिमम पावर डेसिपेशन और एक है मिनिमम पावर रेटिंग। इन दोनों में अंतर है। मिनिमम पावर डेसिपेशन कब होगा? मिनिमम पावर डेसिपेशन तब होगा जब डायोड में से मिनिमम करंट फ्लो होगी, और मैक्सिमम पावर डेसिपेशन ही मिनिमम पावर रेटिंग है। मिनिमम पावर रेटिंग का मतलब क्या है? मैक्सिमम पावर डेसिपेशन। और मैक्सिमम पावर डेसिपेशन कब होगा? जब उसमें से मैक्सिमम करंट फ्लो होगी। ये दोनों वर्ड बहुत अच्छे से सुनना, बहुत ध्यान देना, यहाँ पे गलती होने के बहुत चांस होते हैं। Minimum power dissipation and minimum power rating. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मिनिमम पावर रेटिंग का मतलब है कि जब उसमें से मिनिमम करंट फ्लो होगी, आई जेड मिनिमम। और मिनिमम पावर रेटिंग का मतलब क्या है? मिनिमम पावर रेटिंग का मतलब है मैक्सिमम पावर डेसिपेशन। और मैक्सिमम पावर डेसिपेशन कब होगी? जब उसमें से मैक्सिमम करंट फ्लो होगी, आई जेड मैक्स फ्लो होगी। तो I Z max equal to क्या हो जाएगा? P rating upon B Z हो जाएगा। ठीक, ये तो हो गई कहानी Electrical Equivalent की। अब हमें जानना ये है कि अगर सर्किट में बहुत सारे zener diode लगे हों, एक लगा हो, दो लगा हो, तो उस सर्किट को हम इतना तो पहचान लेंगे, इतना तो हमने सीख लिया था कि फॉरवर्ड बायस में और रिवर्स बायस में हमें कैसे पहचानना है। अब क्वेश्चन ये है कि अगर रिवर्स बायस में है तो हम ये कैसे पहचानेंगे कि कब वो बिलो breakdown region है और कब वो अंडर breakdown region है। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो उसके लिए हम step by step procedure follow करेंगे। जैसे हमने डायोड के लिए step by step procedure follow किया था फॉरवर्ड और रिवर्स के लिए, कि हमने डायोड को सबसे पहले शॉर्ट कर दिया था और शॉर्ट करने के बाद हमने उसमें करंट निकाल दिया, निकाली थी। अगर करंट ग्रेटर देन जीरो है तब तो फॉरवर्ड बायस है, अगर करंट लेस देन जीरो है तो वो रिवर्स बायस है। सिमिलरली हमें यहाँ पर भी स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है कि हम कैसे पहचानेंगे रिवर्स बायस में। तो हमें पता लग गया कि रिवर्स बायस में है। अब रिवर्स बायस में आने के बाद हमें कैसे पता चलेगा कि वो, वो बिलो breakdown region है या फिर अंडर breakdown region है। तो देखेंगे यहाँ पे प्रोसीजर देखेंगे। Step number one, procedure to find state of zener diode. State of zener diode देखेंगे। Step number one, step number one, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें एज्यूम कर लेना है कि वो अंडर breakdown region में। Assume zener diode is operating under breakdown region. तो पहला पॉइंट तो है, पहला स्टेप है कि हमने zener diode को मान लिया कि वो breakdown region में काम कर रहा है। अगर breakdown region में काम कर रहा है तो मैं क्या करूँगा, उस zener diode को उसके Electrical Equivalent से रिप्लेस कर दूंगा। है क्या उसका इलेक्ट्रिक, Electrical Equivalent? एक वोल्टेज सोर्स है बी जेड का, लाइक दिस। हमने रिप्लेस कर दिया। रिप्लेस करने के बाद हमें यहाँ पे रिवर्स करंट, करंट की जैसे वहाँ पे हम करंट मान रहे थे कहाँ, पी टू एन, अब हमें मानना है एन टू पी। क्यों? क्योंकि ये रिवर्स करंट है और रिवर्स करंट हमेशा एन टू पी फ्लो होती है। जब हमने नॉर्मल डायोड की बात की थी फॉरवर्ड और रिवर्स के लिए तो हमने माना था पी टू एन, अब हमें करंट माननी है N to P I Z. तो हमें करना क्या है कि सबसे पहले तो हमें मान लेना है कि डायोड अंडर breakdown region काम कर रहा है, उसके Electrical Equivalent से रिप्लेस कर देना है और करंट की डायरेक्शन माननी है फ्रॉम एन टू पी और लिखना है आई जेड। अब step number two, step number two क्या है, calculate, calculate I Z by using network analysis, by using network analysis. Network analysis का यूज करके हमें आई जेड की वैल्यू निकालनी है। आई जेड की वैल्यू निकालने के बाद हमें ऑब्जर्व करना है। क्या ऑब्जर्व करना है, हमें आई जेड मिनिमम दिया जाएगा क्वेश्चन में। अगर उसने बोल दिया है आइडियल डायोड है तब तो आई जेड मिनिमम कितना होगा, जीरो। तो अगर आई जेड की वैल्यू जो हमने कैलकुलेट की है, अगर इसकी वैल्यू लेस देन और इक्वल टू आई जेड मिनिमम है जो आपको दी जाएगी, अगर नहीं दी है इसका मतलब आइडियल है, आइडियल का मतलब जीरो है। अगर आई जेड की वैल्यू आई जेड मिनिमम से कम है इसका मतलब अपना अजम्पशन गलत है। बेसिकली वो अंडर breakdown नहीं है, वो कैसा है, वो बिलो breakdown region काम कर रहा है, बिलो breakdown region काम कर रहा है। और अगर बिलो breakdown region काम कर रहा है तो मैं उस डायोड को कैसे रिप्लेस करूंगा, फिर से मैं उस डायोड को अब बेसिकली ओपन सर्किट से रिप्लेस करूंगा। और अगर आई जेड की वैल्यू ग्रेटर देन है आई जेड मिनिमम से जो हमने कैलकुलेट की है, इसका मतलब अपना अजम्पशन बिल्कुल सही है, वो अंडर breakdown region ही काम कर रहा है, अंडर breakdown region ही काम कर रहा है और उसको हम रिप्लेस कर देंगे उसके breakdown वोल्टेज पी जेड से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये स्टेप जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज आप zener diode के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे analog circuit में, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि हमें किसी zener diode को कैसे रिप्लेस करना है, कब वो अंडर breakdown होगा, कब वो बिलो breakdown होगा। ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं गेट में भी, आईईएस में भी और एसएससी जेई में भी ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि कब डायोड ब्लिप, कब डायोड बिलो breakdown region है, कब डायोड अंडर breakdown region है। तो इसको लेकर एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
देखेंगे ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, in the circuit shown zener diode is ideal, the output voltage V naught will be. देखो आपको ये बी नॉट निकालना है, बी नॉट कितना होगा, ये आपको सर्किट दिया हुआ है, दो zener diode लगे हुए हैं, अगर मैं नाम दे दूं दोनों को डी वन और D two, this is D one and this is D two, दोनों को नाम दे दिया डी वन डी टू। हमें बी नॉट निकालना है। ये ट्वेंटी वोल्ट क्या शो कर रहा है उसका breakdown वोल्टेज, और टेन वोल्ट क्या है डी टू का breakdown वोल्टेज। ठीक, तो हमें बी नॉट निकालना है। अगर आपने बिना सोचे डायरेक्टली इसका आंसर दे दिया तो आंसर कितना होगा, आप बोलोगे सर डी टू जो है वो रिवर्स breakdown में होगा और ये टेन वोल्ट से रिप्लेस हो जाएगा और आंसर आएगा टेन वोल्ट। ठीक है, आपने बोल दिया ये, ये रिवर्स breakdown रीजन में है, इसका मतलब breakdown रीजन में है। तो आपने कैसे जाना है ये breakdown रीजन? सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा क्या अपना अजम्पशन गलत तो नहीं है। तो <clears throat> इसको सॉल्व करने के स्टेप बाय स्टेप क्या है कि इसमें दो डायोड लगे हैं, हम दोनों को मान लेंगे। इतना तो हमें पता लग रहा है कि ये रिवर्स बायस में है। क्यों? क्योंकि अगर ये थर्टी वोल्ट है, देखेंगे अगर ये थर्टी वोल्ट है तो इस नोड का वोल्टेज और इस नोड का वोल्टेज होगा तो पॉजिटिव ही। पॉजिटिव होने का मतलब है यहाँ तो ग्राउंड है, ये तो ग्राउंड होगा, तो अगर ऊपर पॉजिटिव है इसका मतलब दोनों डायोड होंगे तो फॉरवर्ड सॉरी रिवर्स बायस में। अब रिवर्स बायस में दो केस होते हैं कि वो अंडर breakdown रीजन काम करे या फिर बिलो breakdown रीजन काम करे, तो हमें वही जानना है कि वो किस रीजन में काम कर रहा है। तो पहला स्टेप क्या था कि हमें डायोड को मान लेना है कि वो अंडर breakdown रीजन काम कर रहा है और उसको हमें उसके Electrical Equivalent से रिप्लेस कर देना है। अब उसने क्या बोला है, डायोड आइडियल है, और डायोड आइडियल का मतलब ये हो गया कि उसमें आर जेड की वैल्यू जीरो है और आई जेड मिनिमम की वैल्यू जीरो है, नी करंट की वैल्यू कितनी है, जीरो है। ठीक है, हम इसको रिप्लेस करते हैं। तो स्टेप नंबर वन के हिसाब से हम इसको मान लेते हैं, यहाँ पे लिखता हूँ मैं assume, assume both diodes are under breakdown region. हमने मान लिया कोई breakdown रीजन में, अगर breakdown रीजन में है तो देखो सर्किट कैसा बनेगा। ये थर्टी वोल्ट, यहाँ पे फाइव हंड्रेड ओम, इसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ ट्वेंटी वोल्ट से, ठीक है, ये वन किलो ओम, और इसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ टेन वोल्ट से, ये नाइन हंड्रेड ओम।
ये 900 ओम, ये 10 वोल्ट, ये 20 वोल्ट, ये 1 किलो ओम, ये 500 ओम, ये 30 वोल्ट। अब अगर आप देखो तो आउटपुट इस समय 10 वोल्ट आएगा, तो 10 वोल्ट तो तब आएगा ना जब ये D2 breakdown region में काम करेगा। अगर breakdown region में काम ही नहीं करेगा तो क्या मैं इसको 10 वोल्ट से रिप्लेस कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। फिर मैं उसको कैसे रिप्लेस करूंगा? ओपन सर्किट से। तो सबसे पहले तो हमें जानना यही है क्या ये अंडर breakdown रीजन काम कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हम करंट मान लेते हैं N two P I Z one और यहाँ पे करंट मान लेता हूँ मैं आई जेड टू। अब ध्यान से देखेंगे कि अगर मैं बोल दूँ ये नोड ए है, ये नोड बी है, यहाँ पे टोटल करंट मान लेते हैं आई, यहाँ पे करंट मान लेते हैं आई वन और यहाँ पे करंट मान लेता हूँ मैं I L. ठीक है, तो इन सब की इन सब की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं जरा हम। तो नोड ए का वोल्टेज तो हो जाएगा सिंपली 20 वोल्ट, नोड बी का वोल्टेज कितना हो जाएगा 10 वोल्ट। तो देखो आई की वैल्यू कितनी आएगी, आई की वैल्यू आएगी 30 minus twenty divide by five hundred ohm, that means you will get 20 milli ampere. I one की वैल्यू कितनी आएगी, अगर मैं यहाँ से I one की वैल्यू निकालूँ, I one की वैल्यू आएगी 20 minus ten divide by one kilo ohm, that means 10 milli ampere. तो क्या मैं आई जेड वन निकाल सकता हूँ? यस। एप नोड ए पर के सी एल अप्लाई कर दो, ये बड़ा सिंपल है आप क्वेश्चन। नोड ए पर के सी एल अप्लाई कर दो, आई जेड वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आई जेड वन की वैल्यू आ जाएगी I minus of I one, that means twenty minus ten equal to ten milli ampere. ठीक है, I L की वैल्यू कितनी आएगी, I L की वैल्यू आ जाएगी ten divide by nine hundred, ten divide by nine hundred, that means eleven point one milli ampere. तो आई जेड टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आई जेड टू की वैल्यू आ जाएगी I one minus of I L, that means I one की वैल्यू कितनी आई है, I one की value I ten minus eleven point one equal to minus का one point one milli ampere, minus का वन पॉइंट वन मिली एम्पियर। तो देखो मैं यहाँ पे कंक्लूजन लिख रहा हूँ, I Z one equal to आया टेन मिली एम्पियर जो कि पॉजिटिव है, एंड आई जेड टू आया माइनस का वन पॉइंट वन मिली एम्पियर जो कि नेगेटिव है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, अगर आई जेड वन पॉजिटिव है तो ये तो श्योर हो गया कि D one under breakdown region काम कर रहा है, D one पॉजिटिव का मतलब हो गया क्या ये greater than I Z minimum है। आई जेड मिनिमम कितना दिया हुआ है, जीरो, बट ये कैसा है, ये तो less than I Z minimum है, क्योंकि आई जेड मिनिमम की वैल्यू कितनी है, आई जेड मिनिमम की वैल्यू दी हुई है हमें जीरो, क्योंकि उसने बोल दिया है कि डायोड आइडियल है और डायोड आइडियल का मतलब है I Z minimum equal to zero. तो इतना तो श्योर हो जाएगा कि D one is under breakdown region, but यहाँ से श्योर हो जाएगा D two is below breakdown region. तो इसका मतलब जो हमने एज्यूम किया था कि D two under breakdown region काम कर रहा है, उसको हमने रिप्लेस किया था उसके वोल्टेज से, अब मैं उसको उसके वोल्टेज से रिप्लेस नहीं कर पाऊंगा। बेसिकली हमें उसको क्या करना पड़ेगा, हमें उसको ओपन सर्किट करना पड़ेगा। तो रीड्रॉ करेंगे circuit, redraw the above circuit. दो सर्किट कैसा बनेगा, यहाँ पे थर्टी वोल्ट है, यहाँ पे फाइव हंड्रेड ओम है, ये तो सही है, इसको हमने ट्वेंटी वोल्ट से रिप्लेस किया, यहाँ पे वन किलो ओम है, बट इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, ओपन सर्किट करना पड़ेगा। इसको हमने ओपन सर्किट कर दिया। ये नाइन हंड्रेड ओम है, इसको हमने नाइन हंड्रेड ओम को लगा दिया। हमें अब ये निकालना था बी नॉट कितना होगा, ये वन किलो ओम है। अब तो आप बी नॉट निकाल सकते हो सिंपल वोल्टेज डिवाइडर रूल से, तो बी नॉट की वैल्यू हो जाएगी nine hundred divide by nine hundred plus one thousand और into twenty, you will get nine point four seven volt. तो अब आपका आंसर, आंसर कितना है, एग्जैक्ट आंसर है नाइन पॉइंट फोर सेवन वोल्ट, ना कि टेन वोल्ट। टेन वोल्ट आंसर नहीं, आंसर है नाइन पॉइंट फोर सेवन वोल्ट। तो इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा डायोड अंडर breakdown रीजन है और कौन सा डायोड बिलो breakdown रीजन है। जो डायोड बिलो breakdown रीजन होगा उसको हम ओपन सर्किट कर देंगे और जो डायोड अंडर breakdown रीजन होगा उसको हम उसके Electrical Equivalent से रिप्लेस कर देंगे। तो I hope इस तरह के क्वेश्चन आपके हो जाने चाहिए और इस तरह के क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे कि zener diode का Electrical Equivalent क्या होगा। तो अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत कुछ सीख रहे हैं, आप कुछ सीख रहे हैं इससे, तो please like share and subscribe to my channel. अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अगर आप सब्सक्राइब कर चुके हैं तो अपने दोस्तों तक पहुंचाएं ये वीडियो ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सकें। Thank you.